हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले के हमारे सारे वीडियोस को आप सबों ने ज़रूर से देखा होगा। आज हमारा ये noun का फोर्थ लेक्चर है, आज हमारा ये noun का चौथा लेक्चर है। इसके पहले हम लोगों ने noun के तीन क्लासेस में noun के अलग अलग बेसिस पे अलग अलग टाइप्स से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट हैं, जिन पे बेस्ड आपके एसएससी एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सबों को हम लोगों ने डिस्कस किया था। जैसा कि हमने आपको पिछले क्लासेस में बताया था कि आपके पिछले noun के तीनों ही क्लास और आज का ये जो क्लास है ये भी, यहाँ से हम लोग ग्रामर को एक बिल्कुल नए अंदाज में पढ़ रहे हैं। नए अंदाज में कैसे पढ़ रहे हैं इसके बारे में हमने आपको एग्जाम्पल दिया था पिछले क्लास में। एक बार फिर से शॉर्ट में उसको हम मेमोराइज करवाने का आपको प्रयास करते हैं। देखिए क्या है, हमने आपको बताया था कि हम सब लोग बचपन से noun पढ़ते आए हैं। noun के जो टाइप्स होते हैं उन सबों को हम सब लोग जानते हैं, भली भांति जानते हैं, पहचानते भी हैं, लेकिन उन्हीं टाइप्स पर बेस्ड आपके एसएससी एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको हम में से बहुत कम ही लोग सॉल्व कर पाते हैं। ठीक है, तो आपको हमको जो यहाँ पे प्रॉब्लम होता है, इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉर्ट आउट करें, इसी के रिगार्डिंग हमने आपको प्रॉपर noun, कॉमन noun इन सभी पे चर्चा डिटेल में करी थी और उन सभी इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को जो प्रॉपर noun, कॉमन noun वगैरह वगैरह से थे, उनको समझने के बाद आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में उन proper noun, common noun etcetera पे बेस्ड जो क्वेश्चन थे उन सबों को हम लोगों ने डील किया था। और उसके बाद फिर लास्ट क्लास में, that is noun के थर्ड लेक्चर में हमने आपको बताया था कि noun को सिंगुलर से प्लूरल जो हम लोग बनाते हैं वहाँ पे आपको जो एक्सेप्शन मिलते हैं, हमारे पास कोई भी एक्सेप्शन नहीं है, सबके लॉजिक्स हैं और उन लॉजिक को, सिस्टम को, रूल्स को समझने के बाद आपको कुछ भी रटने की कहीं भी ज़रूरत नहीं होती है। यही हमने आपको पहले भी बताया था कि जहाँ तक हो सके हर संभव हम आपके साथ ये प्रयास करेंगे कि हम आपको मिनिमम रटने का प्रयास करवाएं, अर्थात हम आपके साथ ये मिलकर प्रयास करेंगे कि जहाँ तक हो सके आपको रटने से मुक्ति हम दिलवा सकें। ठीक है, तो हम और हमारा पढ़ाने का स्टाइल यही है कि जहाँ तक हो सके हम हर चीज़ को लॉजिकली आसान तरीके से आपको समझा सकें। ठीक है, तो आइए आज के अपने इस क्लास को हम लोग यहाँ से आगे बढ़ाते हैं। लेकिन आगे बढ़ाने के पहले आइए पिछले क्लास का एक ग्लिम्स हम देखते हैं और आपको दिखाते हैं कि noun के थर्ड लेक्चर में हमने आपको क्या पढ़ाया था। तो noun के थर्ड लेक्चर में हमने आपको इन सबों के बारे में बताया था कि ये जो noun आपको दिख पा रहे हैं इनसे रिलेटेड किस तरीके से आपके एसएससी एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यदि पूछे जाते हैं तो आप किस तरीके से इनको आसानी से अपने एग्जाम में सॉल्व कर सकेंगे। ठीक है, जैसे बार बार आपको यहाँ पे एरर क्रिएट होता हुआ दिखाई देता है और आप में से बहुत सारे बच्चे यहाँ पे फंसते हुए, कंफ्यूज होते हुए दिखाई पड़ते हैं। कपफुल हो गया, जैसे ये मैन सर्वेंट हो गया, चीफ मिनिस्टर हो गया, मदर इन लॉ हो गया, चीफ हो गया, पुलिस हो गया। तो ये सारे कन्फ्यूजन वाले सेक्शन थे जिसको हम लोगों ने noun के थर्ड लेक्चर में डिलीवर किया था, सीखा था, समझा था। इनके अलावा भी कई इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट थे जिसको हम लोगों ने सीखा था और इनको सीखने के बाद हम लोगों ने इन पर बेस्ड इन सारे क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व किया था। अब इसके आगे आज के क्लास की शुरुआत हम लोग करेंगे यहाँ से। तो आइए सबसे पहले इनका एक स्क्रीनशॉट ले लें और स्क्रीनशॉट लेकर फटाफट इन सारे क्वेश्चंस को एक बार खुद से आप सॉल्व करने का प्रयास करें और फिर इसके बाद हम लोग आज के अपने इस क्लास को आगे बढ़ाएंगे। तो आशा करते हैं कि अब तक आपने इन सारे क्वेश्चंस को एक बार ट्राई ज़रूर से किया होगा। अब आइए यहाँ पे हम लोग आंसर मैच करते चलें और देखें कि हमारा आंसर क्या बनेगा। जैसे यहाँ पे मैन सर्वेंट्स, तो इसके बारे में हमने आपको बताया था कि ऐसा कोई भी कंपाउंड noun जिसका एक वर्ड मैन या वुमेन हो और उसका यूज़ यदि मैन या वुमेन के लिए रेस्पेक्टिवली किया जाता हो या किया जाए, तो ऐसे किसी भी कंपाउंड noun का सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग दोनों वर्ड्स का सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं। तो यहाँ पे मैन सर्वेंट्स की जगह इसका प्लूरल क्या बनेगा, मेन सर्वेंट्स, मेन सर्वेंट्स। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़े, फिर देखिए ये वुमेन टीचर्स लिखा हुआ है, तो इसमें हमें क्या करना होगा, इसमें हमें लिखना होगा वुमेन की जगह वुमेन। क्या लिखना होगा, वुमेन की जगह वुमेन। तो ये हो गया वुमेन टीचर्स। ठीक है, नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट में सिस्टर इन लॉज, तो यहाँ से इसको रिमूव करेंगे और सिस्टर में यहाँ पे एस लगाएंगे। हमारा आंसर क्या बनेगा, all his sisters in law. ठीक है, बाकी सारी चीज़ें सही है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में, ऑल मदर इन लॉज, फिर वही बात जो क्वेश्चन नंबर एट में था, यहाँ से इस हटाएंगे और मदर में लगाएंगे। That is मेरा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑल मदर्स इन लॉ, न कि लॉ में एस लगा के। और यही सेम बात यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन में आपको देखने को मिल रहा है। इस लॉ का एस यहाँ से रिमूव करेंगे और यहाँ पे इसको प्लेस करेंगे। इसका आंसर क्या बनेगा क्वेश्चन नंबर टेन का, both the mothers in law. जरा आंसर ढूंढे हम लोग, mothers in law, that is option number B. ठीक है, चलिए तो अब यहाँ से हम लोग आज के अपने इस क्लास को आगे बढ़ाते हैं और अब इसके बाद हम लोग noun में लैटिन वर्ड्स को पढ़ना शुरू करेंगे। ठीक है, तो आगे हम लोग बढ़े इसके पहले हम आपको बताते चलें कि यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। हमारा इंग्लिश का वीडियो प्रत्येक मंगलवार और गुरुवार को शाम में पाँच बजे आया करता है, तो वीडियो को देखना न भूलें। और आपको यहाँ जो भी हम लोग पढ़ाते हैं इसका पीडीएफ नोट्स आपको प्रोवाइड कराया जाता है और संडे के संडे आपको वीकली प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा जाता है। That is, इस वीक में जितना भी आपको पढ़ाया गया हो इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं जिसको आप हमारे वेबसाइट पे देख सकते हैं। ठीक है, उसका भी पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा जाता है जो अवेलेबल है हमारे कहाँ पे, तो वेबसाइट पे। और यदि आपको इसके अलावा भी कोई भी डाउट हो तो डाउट या तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या हमारे वेबसाइट पे एक डाउट कम्युनिटी बना हुआ है, आप वहाँ भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और भी कोई रिलेटेड आपको कन्फ्यूज़न हो, प्रॉब्लम हो तो हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। ठीक है, टेलीग्राम पे भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उसको डिस्कस कर सकते हैं। जहाँ तक हो सके हम सब लोग आपको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, जहाँ तक हो सके हम सब लोग प्रयास करते हैं कि आपका सिलेक्शन जल्दी से जल्दी हम लोग करवा सकें। और हाँ, एसएससी का ये जो आपको कोर्स दिया जा रहा है ये बिल्कुल ही फ्री ऑफ कोर्स है। CHSL के लिए हम लोग इस कोर्स को लेकर आए थे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि CHSL और सीजीएल दोनों के टीयर वन तक के एग्ज़ाम में कहीं कोई विशेष डिफरेंस नहीं है। तो ये वीडियो न केवल CHSL के लिए बल्कि आपके सीजीएल के एग्ज़ाम के लिए, सीपीओ के एग्ज़ाम के लिए, स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम के लिए और ऐसे ग्रुप डी के एग्ज़ाम के लिए, ऐसे एसएससी के सारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और स्टेट लेवल एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, सारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे के सारे आपके वीडियोस इंपॉर्टेंट हैं। तो इसको ज़रूर से देखें, ठीक से देखें, सीरियसली देखें और इन सारे कॉन्सेप्ट को सीख के आपको जो भी प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा जाता है आप उन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करते जाएं। इनके अलावा आप जिस किसी भी बुक को प्रेफर करना चाहें, सॉल्व करना चाहें, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। वहाँ भी आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप हमारी मदद ले सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। अब आइए आज के क्लास में हम लोग लैटिन वर्ड को पढ़ना शुरू करें। हमने आपको noun के पहले क्लास में बताया था कि noun कहाँ से डिराइव होके बना, तो एक लैटिन वर्ड था नोमेन। अब ये लैटिन वर्ड क्या था, तो हमने इसके रिगार्डिंग आपको बताया था कि जैसे संस्कृत एक भाषा है, हिंदी एक भाषा है, उर्दू, अरबी, फारसी, ये सारी क्या हैं, अलग अलग भाषाएं। In the same way Latin भी एक भाषा है। और इसके रिगार्डिंग हमने आपको noun के फर्स्ट लेक्चर में भी बताया था कि जैसे हिंदी में संस्कृत का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन मिलता है, in the same way English भाषा में, इंग्लिश लैंग्वेज में लैटिन भाषा का बहुत बड़ा योगदान है। ठीक है, तो उसके कुछ ऐसे शब्द हैं जो लैटिन से इंग्लिश लैंग्वेज में डिराइव होकर चले तो आए, ठीक है, ले लिए गए, इंग्लिश लैंग्वेज में अडॉप्ट कर लिए गए, बट वो अभी भी इंग्लिश ग्रामर के रूल को फॉलो नहीं करते हैं। तो हम लोगों ने पिछले क्लास में, that is noun के थर्ड लेक्चर में, noun का सिंगुलर से प्लूरल बनाना जो सीखा था, एक्सेप्शंस को हम लोगों ने लॉजिकली जो डील किया था, उस कड़ी को यहाँ पे हम लोग आगे बढ़ाते हैं। और हम आपको यहाँ पे बताते चलें कि ये जो ऐसे लैटिन वर्ड हैं जो इंग्लिश ग्रामर के नॉर्मल रूल को, जनरल रूल को फॉलो नहीं करते हैं, उसी को हम लोग यहाँ पे अलग से पढ़ते हैं। जैसे आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं बैक्टीरियम, बैक्टीरियम। अब बैक्टीरिया का यूज हम लोग करते हैं। आपने स्कूल में पढ़ा था पेंडुलम, पढ़ा था ऐसा, ठीक है, ये पेंडुलम वगैरह आपने पढ़ा था। तो ये जो पेंडुलम है, बैक्टीरियम है, ऐसे ये सारे के सारे क्या हैं, लैटिन वर्ड हैं। कुछ और लैटिन वर्ड से हम आपको इंट्रोड्यूस करते चलें। जैसे हम लोग मैथ पढ़ते हैं तो मैथ में हम लोग पढ़ते हैं ये क्या है भाई, तो ट्रायंगल है। ये क्या है, तो ये क्वाड्रिलेटरल है। ये क्या है, तो ये पेंटागन है। ऐसा हम लोग पढ़ते हैं। तो ये जो पेंटागन है, हेक्सागन है, क्वाड्रिलेटरल है, ट्रायंगल है वगैरह वगैरह, ये सारे कहाँ के वर्ड हैं। पेंट का मीनिंग क्या होता है भाई, तो इस पेंट से बना पेंटागन। पेंट का मीनिंग क्या होता है, तो पेंट का मीनिंग होता है फाइव। हेक्स का मीनिंग क्या होता है, सिक्स। ठीक है, इसी तरीके से डेक का मीनिंग क्या होता है, टेन। तो ये सारे आए कहाँ से? ये ट्राई का मीनिंग क्या होता है, थ्री। क्वाड का मीनिंग क्या होता है, फोर। तो ये सारे आए कहाँ से वर्ड? पढ़ते तो हम लोग हैं, यूज हम लोग करते हैं, इनको जानते भी हैं, बट ये आए कहाँ से? तो ये सारे के सारे क्या हैं, लैटिन रूट वर्ड हैं। ठीक है, that is basically हम लोग कहें तो ये सब के सब कहाँ से हैं, लैटिन से, लैटिन भाषा से लिए गए शब्द हैं। ठीक है, तो इसके अलावा अब हम लोग चलते हैं इनके रूल्स की तरफ। ठीक है, यहाँ तक हम लोगों को समझना था। जैसे हम लोगों ने ये भी पढ़ा है फंगस, आप ज़रा ध्यान दीजिए, फंगस पढ़े हम लोग। ठीक है, हम लोग इसके अलावा भी कई चीज़ों को पढ़ते हैं, जैसे फेनोमेनन।
फेनोमेनन, ठीक है। तो फेनोमेनन हम लोग यूज़ करते हैं, डेटम हम लोग यूज़ करते हैं, जिसका प्लूरल फॉर्म ये डेटा हम लोग जम के आज के कंप्यूटर साइंस के आने के बाद से यूज़ कर रहे हैं। तो ये डेटम भी हम लोग जम के यूज़ करते हैं। तो ये डेटा कहाँ से आया भाई? तो डेटम से आया। अब ये सब क्या है, इनके रूल क्या हैं, आइए इनके रूल की हम लोग चर्चा करते हैं और फिर इनके रूल को सीखने के बाद हम लोग इन रूल्स पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ताकि हम लोग ये जान सके, सीख सके कि हमने जो भी कॉन्सेप्ट सीखा उस पर बेस्ड यदि अपने किसी भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाए इंग्लिश का तो हमसे वो क्वेश्चन बन पाएगा या नहीं बन पाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं रूल नंबर वन की तरफ। देखिए रूल नंबर वन क्या है हमारा। रूल नंबर वन कहता है कि ऐसे कोई भी लैटिन वर्ड, ऐसे कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में यू एस लगा हो, क्या लगा हो? यू एस लगा हो, वो सिंगुलर होगा। और इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो इस यू एस को चेंज कर देंगे आई में। किसमें? यू एस को किस में चेंज करेंगे? आई में चेंज कर देंगे। जैसे एक एग्जाम्पल ले लें हम लोग, ये देखिए फंगस। तो फंगस के लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, यू एस लगा हुआ है। तो इस यू एस को हम क्या करें, इस यू एस को चेंज कर देंगे आई में। That is हमारा आंसर क्या बन गया, तो हमारा आंसर बन गया फंगाई। ठीक है, इस तरीके से। तो ये हमारा पहला रूल था। अब नेक्स्ट रूल चलते हैं आगे। देखिए हमारा अगला रूल क्या है। अगला रूल है कि ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड, ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में यू एम लगा हो, क्या लगा हो? यू एम लगा हो, जैसे बैक्टीरियम, बैक्टीरियम, ठीक है, यू एम लगा हो वो सिंगुलर होता है। और इसका जब सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो तो इस यू एम को हम लोग चेंज कर देते हैं, किसमें? ए में चेंज करते हैं। यू एम को किस में चेंज करेंगे? ए में चेंज करेंगे। ए में चेंज कर देंगे तो यही सिंगुलर से क्या बन जाएगा? प्लूरल बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आपको सामने वर्ड दिखाई दे रहा है बैक्टीरियम। इस बैक्टीरियम के लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, यू एम। इस यू एम को हम यहाँ से चेंज कर देंगे और इसके बदले क्या यूज़ करेंगे, ए का यूज़ करेंगे। तो हमारा फाइनल आंसर क्या बनेगा, बैक्टीरियम। आई तक तो था ही, यू एम के बदले हमने क्या लगा दिया, ए। तो इस बैक्टीरियम से क्या बन गया, बैक्टीरिया बन गया। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से हम लोग इसको पढ़ते हैं। अब नेक्स्ट इसके आगे हम लोग फिर चलते हैं और आगे हम लोग देखें कि इसके आगे हमारे क्या रूल हैं। तो आगे बढ़ने के पहले थोड़ा हम लोग चलते हैं पीछे स्लाइड की तरफ। अब देखिए स्लाइड में ये रूल हम लोगों ने पढ़ लिया, अब हम लोग इसको पढ़ेंगे। ये रूल भी हम लोगों ने पढ़ लिया, अब इसकी बारी है, चलिए इसको हम लोग सीखते हैं।
तो अगला रूल है हमारा कि ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में I S लगा हो, क्या लगा हो? I S लगा हो, ये सिंगुलर होगा। ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में I S लगा हो वो सिंगुलर होगा। और इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो इस I S को हम लोग चेंज कर देते हैं ई एस में। किसमें? I S की जगह क्या लिखेंगे? ई एस लिखेंगे। और ई एस लिखने से वो वर्ड क्या होगा? सिंगुलर से बन जाएगा प्लूरल। कैसा बन जाएगा? सिंगुलर से प्लूरल। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, ये देखिए बेसिस, तो बेसिस का क्या बन जाएगा? तो बेसिस का बन जाएगा बेसिस। कैसे बन गया भाई, आइए इसको भी हम लोग सीखते हैं। यहाँ देखिए इस बेसिस के लास्ट में क्या लगा हुआ है? I S. इस I S को यहाँ से हम लोग रिमूव करेंगे और इसके बदले हम लोग क्या लिखते हैं, तो हम लोग लिखते हैं ई एस। अब देखिए बी ए एस जैसे था वैसे ही है। अब इस I S की जगह हम क्या लिखेंगे? E S. यही आपका आंसर यहाँ पे आता है। ठीक है, तो बेसिस का क्या बन गया? बेसिस बन गया। नेक्स्ट, अब इसके आगे चलते हैं हम लोग अगले स्लाइड की तरफ। अगला रूल देखें। अगला रूल है कि ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में ओ एन लगा हो, क्या लगा हो? ओ एन लगा हो, वो सिंगुलर होगा। और इस सिंगुलर का प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो इस ओ एन को चेंज कर देंगे ए में। किसमें? ओ एन को किसमें चेंज करेंगे? ए में कन्वर्ट करके। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं फेनोमेनन। फेनोमेनन। अब आप इस वर्ड को देख पा रहे हैं, इस वर्ड के एंडिंग में देखिए यहाँ क्या लगा हुआ है? ओ एन लगा हुआ है। ये कैसा है? सिंगुलर है। इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इस ओ एन को रिमूव कर देंगे, हटा देंगे, मिटा देंगे और इसकी जगह क्या लिखेंगे? ए लिखेंगे। अब जरा ध्यान दीजिए हमारा आंसर क्या बनेगा, तो हमारा आंसर बनेगा फेनोमेनन की जगह बन गया फेनोमेना। क्या बन गया? फेनोमेना। ठीक है, अब चलिए इसके आगे फिर अगले कॉन्सेप्ट को सीखें हम लोग। अगला हमारा कॉन्सेप्ट है कि ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड, ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में ए लगा हो, क्या लगा हो? ए लगा हो, इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो इसमें कोई भी चेंज नहीं करते, कोई भी चेंज नहीं करते, इसमें सिंपली हम लोग ऐड कर देते हैं ई। क्या करते हैं? ई को ऐड कर देते हैं। ए के बाद हम लोग ई को इसमें ऐड कर देते हैं और ई को ऐड करने से उस लैटिन वर्ड का सिंगुलर से बन जाता है प्लूरल। कैसे बनता है, एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग। जैसे ये देखिए, ये फॉर्मूला, हम सब लोग बचपन से जानते हैं इसको। ये जो फॉर्मूला वर्ड आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इस फॉर्मूला वर्ड के लास्ट में देखिए क्या दिख रहा है आपको, ए दिख रहा है। तो इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए इस ए को हम लोग चेंज नहीं करेंगे। क्या करेंगे, ए में कहीं कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, कोई चेंज नहीं करेंगे। क्या करेंगे, तो अलग से हम लोग इसमें ऐड कर देंगे ई। अब देखिए हमारा आंसर क्या बन जाएगा। फॉर्मूला का जो स्पेलिंग था पहले हम लोग इसको कॉपी कर लें। देखिए ये फॉर्मूला का आ गया स्पेलिंग। अब इस ई को क्या करना है, इसमें अटैच कर देना है, जोड़ देना है। तो अब देखिए ये फॉर्मूला था सिंगुलर और ये फॉर्मूले क्या बन गया, प्लूरल। ये था सिंगुलर लैटिन वर्ड, ये हो गया प्लूरल लैटिन वर्ड। ठीक है, चलिए एक और कॉन्सेप्ट उसको भी हम लोग सीखें। ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड, ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में ओ लगा हो, क्या लगा हो, जिसके लास्ट में क्या लगा हो, ओ लगा हो। इसका यदि सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो, क्या बनाना हो, सिंगुलर से प्लूरल बनाना हो, तो इस ओ को हम लोग चेंज करेंगे आई में। किस में चेंज करेंगे, आई में चेंज कर देंगे। तो ओ जब तक था तब तक ये सिंगुलर होता है, और ओ को जैसे ही कन्वर्ट करते हैं, परिवर्तित करते हैं हम लोग आई में, यही बन जाता है प्लूरल। तो ये हो गया प्लूरल और ये हो गया सिंगुलर। जैसे एक वर्ड होता है ग्रेफिटो, ग्रेफिटो ग्रेफिटो के लास्ट में ओ लगा हुआ है, उस ओ को आई में कन्वर्ट कर देंगे, बन जाएगा ग्रेफिटी, वही हो गया सिंगुलर से प्लूरल। आइए अब इन सभी रूल्स पर बेस्ड हम लोग कुछ क्वेश्चन को यहाँ पे देखते हैं और इनको बनाने का प्रयास करते हैं। तो ये देखिए, ये सारे आपके क्वेश्चंस हैं जो बार बार आपके एसएससी एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं, चाहे वो एसएससी का CHSL एग्जाम हो या सीजीएल हो या सीपीओ हो या स्टेनोग्राफर हो या और भी कोई एसएससी का एग्जाम हो। ठीक है, तो फटाफट इनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेके तुरंत से इनका सिंगुलर से प्लूरल यहीं पे आप बाजू में लिखते चलिए। और अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको लैटिन वर्ड का सिंगुलर से प्लूरल बनाने का जितना भी रूल सिखाया था उन सभी को आप पेन डाउन कर लीजिए, यानी कि आप अपने कॉपी कलम का यूज़ करके उसको नोट कर लीजिए, लिख लीजिए। ठीक है, और नोट करने के बाद इन सारे क्वेश्चंस का, इनके अलावा भी हमारे पास और कुछ क्वेश्चंस हैं उसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे। तो फटाफट पहले आप इनका आंसर खुद से एक बार करने का प्रयास कीजिए। आशा करते हैं अब तक आपने इन सारे क्वेश्चंस का आंसर खुद से बनाने का प्रयास तो ज़रूर से ही किया होगा और आप में से मैक्सिमम बच्चों के आंसर भी सबके सबके सही सही आ गए होंगे, सभी बच्चों के आंसर बिल्कुल से सही आए होंगे। तो चलिए अब इनका आंसर करना हम लोग यहाँ पे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए इन सबों के लास्ट में आपको क्या दिखाई दे रहा है, यू एस। तो हमने क्या बताया था, यू एस को क्या करना है, आई में कन्वर्ट करना है। इन सारे यू एस के बदले क्या करेंगे हम लोग, आई लिखेंगे। तो सारे यू एस को पहले यहाँ से रिमूव कर दें।
और सारे यू एस के बदले हम लोग क्या लिखते चलेंगे, आई लिखते चलेंगे। तो आइए अब पेन का कलर चेंज करते हैं। तो इस फंगस के लास्ट में जो यू एस लगा था उसकी जगह क्या लिखेंगे, तो यू एस की जगह लिखेंगे आई। ठीक है, रेडियस में यू एस लगा था, यू एस की जगह क्या लिखेंगे, आई। तो रेडियस का क्या बन गया, रेडियाई। सिलेबस, फिर यू एस की जगह क्या लिखेंगे, आई। यहाँ लोकस, यू एस की जगह आई, कैक्टस यू एस की जगह आई, न्यूक्लियस यू एस की जगह आई, बन गया न्यूक्लियाई एंड सो ऑन। तो यहाँ भी क्या करेंगे, यू एस के बदले आई, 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 यू एस के बदले आई। ठीक है, तो आशा करते हैं कि यहाँ तक सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही सही आया होगा। तो अब आपके सामने ये रहे कुछ और क्वेश्चन। इन सारे क्वेश्चंस का भी आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले लें और जल्दी से इनका आंसर करें। इसके बाद भी एक दो और स्लाइड है जिसका आंसर हम सबको करना है। तो आशा करते हैं कि अब तक आप इन सभी क्वेश्चंस का आंसर करने का एक बार प्रयास जरूर से किए होंगे और आप सभी बच्चों के आंसर भी बिल्कुल सही होंगे। आइए हम लोग यहाँ पे इनको मैच करने का प्रयास करते हैं। तो चलिए मैच करें। सबसे पहले लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, I S I S I S I S I S I S I S I S I S I S I S I S I S I S. ठीक है, तो हमने आपको क्या बताया था कि ऐसे किसी भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में I S लगा हो वो सिंगुलर होगा, और उसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो I S को कन्वर्ट करते हैं ई एस में। तो इस ओएसिस का क्या बन जाएगा, ओएसिस। पेन का कलर थोड़ा चेंज कर लें, parenthesis parenthesis, narcosis narcosis, metamorphosis metamorphosis, synopsis synopsis. सारे I S को हटाकर हम लोग किस में कन्वर्ट कर लें, तो ई एस में कन्वर्ट कर लें, ताकि इनका सिंगुलर से क्या बन जाए, प्लूरल। तो क्राइसिस का क्या हो गया, क्राइसिस। बेसिस तो अभी हम लोग डील कर चुके थे, diagnosis diagnosis, hypothesis hypothesis, thesis thesis, analysis and so on. ठीक है, तो आशा करते हैं कि आप सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही सही बना होगा। और अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, हम लोग कुछ और क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और ये रहे फिर से कुछ और क्वेश्चन आपके सामने। इनका भी फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लें और जल्दी से इनका आंसर करने का प्रयास करें।
चलिए आशा करते हैं अब तक आप सभी बच्चों का आंसर बन चुका होगा। आइए हम लोग यहाँ पे आंसर मैच करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग प्रयास करें, देखिए सबके लास्ट में क्या लगा हुआ है, U M U M U M U M U M U M U M U M U M U M U M U M U M, ठीक है। तो सभी यू एम वाले लैटिन वर्ड कैसे हैं, सिंगुलर हैं। ये सारे कैसे हो गए, सिंगुलर हो गए। और अब इन सब का हम लोगों को क्या करना है, प्लूरल बनाना। कैसे प्लूरल बनाएंगे, तो यू एम को किस में कन्वर्ट कर देंगे, ए में। किस में, ए में। यू एम को किस में कन्वर्ट करना है, यू एम की जगह क्या लिखना है हमें, ए लिखना है, ठीक है। तो इरेटम का क्या बन गया, इरेटा। मैक्सिमम का क्या बन गया, मैक्सिमा। आप में से कुछ ऐसे बच्चे जो साइंस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, आपने पढ़ा होगा मैथ में मैक्सिमा एंड मिनिमा। जो सी जी एल के बच्चे हैं, एस एस सी के बच्चे हैं, एडवांस मैथ में आपको पढ़ना है मैक्सिमा एंड मिनिमा, ठीक है। तो ये वाला जो मैक्सिमा मिनिमा आपको एस एस सी में पढ़ना है, ये मैक्सिमा मिनिमा अलग है। और आप जो प्लस टू में पढ़ते हैं, प्लस वन में पढ़ते हैं, ठीक है, वहाँ पे जो मैक्सिमम मिनिमा पढ़ते हैं वो थोड़ा सा अलग है, ठीक है। कुछ हद तक हम लोग कह सकते हैं कि किसी एक सेंस के आधार पे दोनों सिमिलर है। तो आ, ये सब आपको मैथ के क्लास में बताया जाएगा। इन सब के बदले हम लोग क्या कन्वर्ट कर लें, यू एम की जगह क्या लिखें, तो ए लिख लेंगे। तो डेटम का क्या बन गया, डेटा, ठीक है। बैक्टीरियम, बैक्टीरिया मीडियम, मीडिया, ठीक है। Agendum, agenda and so on, ठीक है। अब इनमें से यदि किसी का मीनिंग आपको नहीं आता हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। जैसे ये सैनिटोरियम एक ऐसा जगह जहाँ पे बीमार लोग स्वास्थ्य लाभ के लिए जाया करते हैं, ठीक है। एजेंडा आप समझते ही हैं, किसी मीटिंग में जिस मुद्दे पे चर्चा होनी है उसका जो प्लानिंग होता है that is agenda, ठीक है। बैक्टीरियम आप जानते हैं। डिक्टम क्या है भाई, एक प्रकार का सेइंग, कहावत। अब ये कोरिगेंडम क्या होता है, तो प्रिंटिंग एरर जो होता है उसको हम लोग कहते हैं प्रिंटिंग एरर, लिखने में भूल। जैसे कोई बुक प्रिंट हो रहा हो उसमें प्रिंटिंग एरर आ जाए, या हम कोई लेटर लिख रहे हो, या कुछ भी हम लिखते हैं पढ़ते हैं उसमें जो भूल हो जाती है, स्लिप ऑफ पेन जो हो जाता है, उसको हम लोग कहते हैं कोरिगेंडम। क्रेमाटोरियम दाह संस्कार से रिलेटेड, करिकुलम, सिलेबस, ये सब आपको पता ही है। इरेटम यानी एरर, इरेटम एरर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। तो यदि आपको किसी का मीनिंग नहीं आता हो या नहीं समझ में आए मीनिंग तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या आप डिक्शनरी का यूज भी कर सकते हैं, गूगल का यूज भी कर सकते हैं। आपको जहाँ अच्छा लगे आप पूछ सकते हैं।
लेकिन अपने आप को अपडेट जरूर कीजिएगा। अब ये देखिए फेनोमेनन, तो इसके रिगार्डिंग हमने आपको क्या बताया था कि ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में ओ एन लगाओ, क्या लगाओ, ओ एन लगाओ, उसका सिंगुलर से प्लूरल कैसे बनाते हैं, तो ओ एन को हम लोग किस में कन्वर्ट करते हैं, ए में कन्वर्ट करते हैं। तो ओ एन की जगह हम क्या यूज़ करेंगे, ए का यूज़ करेंगे। तो फेनोमेनन का क्या बन जाएगा, फेनोमेना क्राइटेरियन, क्राइटेरिया, ठीक है। और इससे न जाने कितनी बार आपके कौन कौन से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, चाहे आपका आई बी का एग्जाम हो, चाहे आपका S S C C H S L हो, S S C M T S हो, S S C stenographer हो, सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए। और हर बार आप देखिएगा कि क्राइटेरियन का प्लूरल क्या होता है, क्राइटेरिया। और आपके एग्जाम में देखिएगा कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, क्राइटेरियाज, क्राइटेरियाज, ठीक है, क्राइटेरिया। अब जरा देखिए ये क्राइटेरिया, ये जो क्राइटेरिया है ये खुद क्या है, प्लूरल है, लेकिन चूंकि इसके लास्ट में सी एस नहीं लगा हुआ है, जिसकी चर्चा हमने आपको पिछले क्लास में करी थी, that is noun का थर्ड लेक्चर में हमने आपको बताया था, इसके पहले भी क्लासेस में हमने आपको बताया था, noun के फर्स्ट लेक्चर सेकंड लेक्चर में भी थोड़ी बहुत इसकी चर्चा हमने आपके साथ की थी कि ऐसा कोई भी noun जिसके लास्ट में सी एस नहीं लगा हो, जनरली दिखने में वो हम सबों को लगता है सिंगुलर, और हम सब लोग उसको सिंगुलर मान लेते हैं और उसके साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब यूज़ कर लेते हैं। अब जरा देखिए क्राइटेरिया खुद प्लूरल है लैटिन वर्ड के रूल के अकॉर्डिंग, ठीक है, लेकिन चूंकि ये एक ऐसा noun है जिसके लास्ट में हमें ए सी एस दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए हम लोग इसको फिर से क्या मान लेते हैं, सिंगुलर मान लेते हैं, और इसका प्लूरल हम लोग क्या यूज़ कर लेते हैं, क्राइटेरियाज, ठीक है। मोस्ट कॉमन, मोस्ट फ्रिक्वेंटली, न जाने कितनी बार पूछा गया, काउंट नहीं किया जा सकता, और न जाने कौन कौन से एग्जाम में पूछा गया, शायद ही कोई एग्जाम होगा जिसमें इस क्राइटेरिया वर्ड का यूज करके क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा गया हो, ठीक है। That is कि ऑलमोस्ट हर एग्जाम में इंडिया में ऐसा कोई भी एग्जाम जिसमें इंग्लिश एज ए सिलेबस पूछा जाता हो, उन सारे एग्जाम्स में ये आपको अपीयर होता हुआ दिखाई पड़ता है। ये इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, तो ये गलत फॉर्मेट है और ये फॉर्मेट करेक्ट है। ये प्लूरल है, इसका प्लूरल इस तरीके से नहीं बनता, इसका सिंगुलर क्या होता है, क्राइटेरियन होता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग बोर्ड को क्लियर करते हुए। अब देखिए यहाँ पे कंसर्टो लास्ट में क्या लगा हुआ है, ओ लगा हुआ है, तो क्या करेंगे, कंसर्टो ओ लगा हुआ है, ओ को किस में कन्वर्ट करना है, आई में। ओ को किस में कन्वर्ट करना है, आई में। ओ को किस में कन्वर्ट करना है, आई में, ठीक है। तो ग्राफिटो का क्या बन गया, ग्राफिटी। अब ये ग्राफिटो क्या होता है भाई, आप किसी मंदिर, मस्जिद, किसी भी धार्मिक स्थल पे जाइए या किसी भी दूसरे प्लेस पे भी जा सकते हैं, दीवारों पे जो लिखी हुई इबारत होती है, इंस्क्रिप्शन उसको बोलते हैं इंग्लिश में हम लोग। इससे आपके एसएससी एग्जाम में ओ डब्ल्यू एस में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में अनेक शब्दों के बदले एक शब्द वाले जो क्वेश्चन आपके एसएससी एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। इंस्क्रिप्शन वर्ड का उसमें कई बार क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, तो इसको आप याद रखेंगे। तो ये ग्राफिटो क्या है, उसे इंस्क्रिप्शन को बोलते हैं ग्राफिटो, ठीक है। वर्चुओसो क्या है भाई, तो ये सद्गुण, ठीक है। कंसर्टो, कंसर्ट से रिलेटेड, ठीक है। वर्चुओसो एक दूसरा भी होता है highly skilled person, specially in case of music. तो म्यूजिक के क्षेत्र में या किसी और क्षेत्र में भी कोई हाईली स्किल्ड पर्सन, उसको भी हम लोग बोलते हैं वर्चुओसो, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें आप जानते हैं। वर्टिब्रा क्या होता है, तो ज्वाइंट ऑफ बैकबोन होता है, ठीक है। और बाकी के मीनिंग आप हमसे पूछ ही सकते हैं, हमने आपको पहले से बता रखा है। अब यहाँ पे देखिए इसके लास्ट में क्या लगा हुआ है, ए लगा हुआ है। क्या लगा है, ए लगा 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 है। तो हमने आपको बता रखा है पहले से कि ऐसा कोई भी लैटिन वर्ड जिसके लास्ट में ए लगा हो, क्या लगा हो, ए फॉर एप्पल लगा हो, वो कैसा होगा, सिंगुलर होगा। और इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो इसमें कहीं भी कोई भी चेंज नहीं करते हैं, तो इसमें कहीं भी कोई भी परिवर्तन करना हमारे लिए खतरे से खाली नहीं है। तो सिंपली हमने आपको बताया था कि इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसके एंडिंग में ऐड कर देते हैं ई। क्या ऐड करते हैं, ई। तो इन सबों के लास्ट में हम लोग ऐड कर दें ई, एल्गा एल्गी, ठीक है। बात समझ में आ रही है। जैसे फॉर्मूला फॉर्मूले हमने आपको बताया था थोड़ी देर पहले। अच्छा फॉर्मूला यहाँ है भी, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो अब इसके बाद हम लोग यहाँ से चलते हैं थोड़ा सा आगे और देखें क्या कुछ और भी है हम लोगों के लिए। तो ये रहे उन सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस। तो आइए इन सारे क्वेश्चंस का एक बार फिर से आप फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए और जल्दी से इनको सॉल्व करने का प्रयास कीजिए, ताकि हम लोग इसका आंसर मैच करते हुए आगे बढ़े और कुछ नए कॉन्सेप्ट को हम लोग सीख सकें। तो आशा करते हैं कि अब तक आपने इन सारे क्वेश्चंस को एक बार ज़रूर से ट्राई किया होगा। आइए अब यहाँ पे हम लोग सीखते हैं। तो ये देखिए, ये जो डेटाज, तो इनका आंसर क्या बनेगा, डेटाज। डेटम का क्या होता है, डेटा। तो डेटा खुद ही प्लूरल है, इसमें अलग से एसीएस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे अभी थोड़ी देर पहले हम आपको बता रहे थे क्राइटेरियाज पूछा जाता है आपके एग्जाम में, जबकि क्राइटेरिया क्या है, खुद ही प्लूरल है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़े, नंबर ऑफ क्राइटेरियंस। देखिए ये क्राइटेरियंस तो होता ही नहीं है, तो क्राइटेरियंस की जगह हम लोग क्या यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करेंगे क्राइटेरिया। क्या यूज़ करेंगे, क्राइटेरिया। तो क्राइटेरियाज नहीं होता ना क्राइटेरियंस होता है, ठीक है। नेक्स्ट अब ये देखिए, ये मीडियाज नहीं होता बल्कि क्या होता है, मीडिया।
क्या होता है? मीडिया। ठीक है, तो अब यहाँ से हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। आप इन सारे क्वेश्चन का करेक्शन करके बिल्कुल सही तरीके से आंसर करने का प्रयास करेंगे और बिल्कुल सही सही आप आंसर ज़रूर से बनाइएगा, ताकि आज के बाद यदि किसी भी एग्ज़ाम में आप अपीयर होते हैं, चाहे वो आपका सी जी एल हो, सी एच एस एल हो, एम टी एस हो, स्टेनोग्राफर हो, ग्रुप डी हो, ठीक है, सी पी ओ हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, आप ऐसे किसी भी एग्ज़ाम में अपीयर होते हैं तो उसमें आपके इन सारे कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कभी भी कोई भी क्वेश्चन पूछे जाएं तो आप इनमें एक भी गलती न करें और आप अपना सिलेक्शन करवा के ही उस एग्ज़ाम से बाहर आएँ। तो आइए अब इसके आगे हम लोग यहाँ से कुछ अलग टाइप का कॉन्सेप्ट सीखना शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, noun इन पेयर, मतलब आज इस रूल के बारे में, इस रूल नंबर एट में हम लोग पढ़ेंगे कुछ ऐसे noun के बारे में जो अक्सर या हमेशा कहें कि जोड़े पाए जाते हैं। जैसे हम लोग पैंट पहनते हैं, ट्राउज़र हम लोग पहनते हैं। हमारे आपके घर में हमारी आपकी माता जी जो हैं, मम्मी जो हैं, माँ जो हैं, वो क्या बनाती हैं भाई, अम्मी जो हैं वो क्या बनाती हैं, तो रोटी पकाती हैं। वो रोटी जब पकाती हैं तो उसको पलटने के लिए वो एक यूज़ करती हैं। क्या यूज़ करती हैं, उसका नाम क्या है भाई, तो टोंग नहीं टोंग्स। हम सब लोग जब स्कूल जाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमारे आपके पैरों में क्या होता है, तो होता है शूज़। होता है या नहीं होता है? बिल्कुल होता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब देखिए इसके बारे में हम लोगों को पढ़ना क्या है, ऐसा क्या है इसमें खास जिसको लेकर के हम लोगों को इसको अलग से पढ़ने की ज़रूरत होती है। ठीक है, अब देखिए ये जो जूता होता है, चप्पल होता है, पैंट होता है, ट्राउज़र होता है, जीन्स होता है, ठीक है, इनके बारे में हम लोगों को बचपन से पहले क्या सिखाया गया, तो ये सिखाया गया कि ये ऐसे noun है जो जोड़े में होते हैं। कैसे होते हैं? जोड़े में होते हैं। कुछ दूसरे लोगों ने हम लोगों को ये सिखाया कि भाई देखो ये आपस में कनेक्टेड होता है। जैसे चिमटा जो है वो कुछ इस शेप में पाया जाता है, इस तरीके के शेप में, ठीक है, टोंग्स यहाँ पे ये आपस में ऐसे हो या ऐसे कनेक्टेड हो, इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो हम लोगों को बताया गया कि देखो भाई ये जो पार्ट है कनेक्टेड है, ठीक है, ज्वाइंट है। ट्राउज़र जो हम लोग यूज़ करते हैं, जीन्स पहनते हैं, तो दोनों लेग लेफ्ट और राइट वाले दोनों लेग के पार्ट अलग अलग होते हैं, ऊपर में कमर के पास आके ज्वाइंट हो जाते हैं। ठीक है, तो ज्वाइंट हो या नहीं हो, जैसे जूता, जैसे सॉक्स, कहाँ ज्वाइंट हो रहा है, बट वो पेयर में है। यही हम लोगों को सिखाया गया था कि जोड़े में पाया जाता है, इसलिए हमेशा इसको मानना है प्लूरल, वर्ब देना है प्लूरल। अब आइए इनके कॉन्सेप्ट को हम लोग डिस्कस करते हैं इन डिटेल। अब डिटेल में इनका कॉन्सेप्ट ये है कि ऐसे दुनिया के कोई भी noun, ठीक से समझने का प्रयास कीजिएगा पूरे कंसंट्रेशन के साथ, ठीक है, क्योंकि ये सब आपको कहीं भी किसी बुक में लिखा हुआ मिलने वाला नहीं है। कॉन्सेप्ट क्या है इसको ठीक से समझिए। दुनिया के ऐसे कोई भी noun जो जोड़े में पाए जाते हों, एक ही चीज के बने हों, फिर से रिपीट कर रहे हैं, वंस अगेन I repeat, ऐसे कोई भी noun, अब noun का मीनिंग नाम और नाम का मतलब noun, ये दोनों बातें सेम है, ठीक है। तो ऐसा कोई भी नाम या ऐसा कोई भी वस्तु जो हमेशा और हमेशा जोड़े में पाया जाता है, तो जोड़े में पाया जाता है, हम इसको एलिमिनेट कर देते हैं। ऐसा कोई भी noun, ठीक है, जिसके दो पार्ट होते हैं, कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं। कितने होते हैं बोलिए सब लोग? दो पार्ट होते हैं, ठीक है। तो ऐसे कोई भी noun जिसके कितने पार्ट होंगे? दो पार्ट होंगे, और दोनों ही पार्ट एक ही चीज के बने हों, किसके बने हों? फिर से ऐसे कोई भी noun जिनके दो पार्ट होते हैं, जैसे सबसे बढ़िया एग्जांपल हम आपको दिखाने का यहाँ पे प्रयास करते हैं, जिसके माध्यम से आपको ये सारी चीज़ें तुरंत से समझ में आ जाएगी। जैसे मान लीजिए हम लोग चश्मा पहनते हैं, ठीक है, तो कोई भी चश्मा इंसान, दुनिया का कोई भी इंसान चश्मा पहनता हो तो आप ज़रा ध्यान दीजिए, चश्मा का एक पार्ट यदि सर्कुलर हो तो दूसरा पार्ट भी कैसा होगा? सर्कुलर होगा या ऐसा रेक्टेंगुलर हो सकता है। जरा ध्यान दीजिए, आप यहाँ पे समझने का प्रयास कीजिए, ठीक है। तो कोई भी दुनिया का इंसान हो, वो अगर चश्मा पहनेगा तो चश्मा कुछ इसी शेप में होता है। मतलब ये कि चश्मा का एक पार्ट यदि सर्कुलर होगा तो दूसरा पार्ट भी कैसा होगा? सर्कुलर होगा। ये रेक्टेंगुलर होगा तो ये भी रेक्टेंगुलर होगा, ये स्क्वायर शेप में होगा तो ये भी स्क्वायर शेप में होगा। जैसा लेफ्ट वाला होगा वैसा राइट वाला, जैसा राइट वाला वैसा लेफ्ट वाला। हाँ या ना बोलिए, हाँ या ना? ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। आप कभी भी न तो देखे होंगे, न सुने होंगे, और ना ही ये पॉसिबल है कि कोई चश्मा पहने उसका चश्मा का एक पार्ट हो सर्कुलर, दूसरा पार्ट हो रेक्टेंगुलर। ऐसा कभी आपने देखा है? नहीं देखा है, बिल्कुल सही। कभी आपने ऐसा सुना है? नहीं सुना है। अब मेरी आवाज़ को सुन के आपको वो शायद गाना याद आ रहा हो, मेरी उम्र के नौजवान, ठीक है। तो चलिए उनसे हम लोग आगे निकलते हैं। यहाँ पे देखिए, हम आपको ये समझा रहे थे कि ऐसा कोई भी noun, ऐसा कोई भी noun जिसका दो पार्ट होता हो, कितना पार्ट होता हो? दो पार्ट होता हो, और दोनों पार्ट समान होता हो, शेप एंड साइज दोनों का सेम होता हो, दिखने में एक ही के जैसा हो और एक ही मटेरियल से बना हो। जैसे अब ये तो सबसे पहले आप कंफर्म हो गए कि ऐसा होता नहीं है, not possible, but ये तो पॉसिबल है।
ठीक है। अब ये जो लेफ्ट वाला है ये यदि ग्लास का बना हो, किसका बना हो? ग्लास का, तो आप जरा ध्यान दीजिए ये जो राइट वाला ये भी किसका बना होगा? ग्लास का ही बना होगा, ये फाइबर का होगा। फाइबर होगा तो दोनों फाइबर होगा, ग्लास होगा तो दोनों ग्लास होगा, ठीक है। आप कभी ऐसा नहीं देखेंगे कि कोई एक इंसान चश्मा पहना हो, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेके आपको समझाने का प्रयास करते हैं। तो मान लीजिए कोई एक इंसान ऐसे चश्मा पहना हो और आप कभी नहीं देखेंगे कि उसके चश्मा का एक पार्ट टीना का बना हो, टीन का बना हो, किसका? टीन का, और दूसरा पार्ट किसका बना हो? ग्लास का बना हो। ऐसा पॉसिबल है क्या कभी? कभी भी पॉसिबल नहीं है। तो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है कि एक पार्ट इसका टीन का बना हो और दूसरा ग्लास का बना हो, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो यही था हमारा डेफिनेशन। डेफिनेशन क्या है इसको हम एक बार फिर से रिपीट कर रहे हैं, फिर से आप इसको ठीक से समझने का प्रयास कीजिए। ऐसे कोई भी noun जिनके कितने पार्ट होते हैं? दो पार्ट होते हैं, और दोनों ही पार्ट दिखने में, आकार प्रकार में, शेप एंड साइज में सेम हो। कैसे हो? आकार प्रकार में, दिखने में, शेप एंड साइज में सेम हो। जैसे जूता हम लोग पहनते हैं तो मान लीजिए किसी के एक पैर का जूता का साइज जो है वो सात नंबर का है, तो दूसरे पैर के जूते का साइज दस नंबर का होगा? नहीं, ठीक है। एक पैर के जूते का जो डिज़ाइन होगा वही डिज़ाइन दूसरे पैर के जूते का होगा या बिल्कुल अलग होगा? एक ही होगा। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो अगर लेफ्ट वाला ब्लैक है तो राइट वाला भी ब्लैक, और राइट वाला ब्लैक है तो लेफ्ट वाला भी ब्लैक। बात समझ में आ रही है? तो एक पैर का जूता अगर सात नंबर का हो तो दूसरा भी कैसा होगा? सात नंबर का। और दो क्राइटेरिया हो गया कि दो पार्ट हो गए, दोनों एक ही जैसे होंगे दिखने में, शेप एंड साइज में, ठीक है। तीसरा कंडीशन इसका क्या है? तो थर्ड कंडीशन है कि दोनों एक ही मटेरियल का बना होगा। मतलब जो जूता है, एक जूता अगर चमड़े का बना है, ठीक है, तो दूसरा जूता रिबॉक का होगा, एडिडास का होगा? नहीं। एडिडास का होगा तो दोनों एडिडास का ही होगा, that is कपड़े का होगा, स्पोर्ट्स का होगा या स्पोर्ट्स वाला भी होगा, तो दोनों या तो स्पोर्ट्स वाला ही होगा या दोनों फॉर्मल ही होगा, ब्लैक ही होगा, लेदर का ही होगा। बात समझ में आ रही है? जैसे इसी का एग्जाम्पल लेके हमने आपको ग्लास के माध्यम से, स्पेक्टिकल्स के माध्यम से इसको समझाने का प्रयास किया था। तो अब ऐसे noun को आप आसानी से पहचान सकते हैं, ठीक है। तो जरा देखिए, इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है हमारे आपके पास क्या होता है भाई, तो आजकल हम सब लोग बच्चे हों बूढ़े हों सब लोग क्या पहनते हैं? जीन्स पहनते हैं। अब इसमें सीखने और समझने की बात यह है कि ऐसे कोई भी noun जिनके दो पार्ट होते हैं, दिखने में दोनों सेम होते हैं और एक ही मटेरियल के बने होते हैं, ऐसे सारे के सारे noun हमेशा और हमेशा होते हैं प्लूरल। कैसे होते हैं? तो हमेशा और हमेशा कैसे होंगे? प्लूरल होंगे।
कैसे होंगे? प्लूरल होंगे। बात समझ में आ रही है? आइए अब इसके आगे समझते हैं, इसके आगे की कहानी को। तो ऐसे सारे noun हमेशा कैसे होंगे? प्लूरल होंगे। और इन सारे नाउन्स के लास्ट में हमेशा क्या लगा रहेगा? तो लास्ट में क्या लगा रहेगा? हमेशा और हमेशा एस या ई एस लगा रहेगा। ये अंडरस्टूड है। लास्ट में क्या मिलेगा? तो एस ई एस आपको देखने को मिलेगा। लास्ट में आपको क्या देखने को मिलेगा? एस ई एस देखने को मिलेगा। कहाँ मिलेगा? लास्ट में। कहाँ पे? लास्ट में देखने को मिलेगा। और आप इसका कभी भी लास्ट में जो एस ई एस लगा होता है आप इसको कभी भी रिमूव नहीं कर सकते। यदि इनको आप रिमूव करेंगे तो एरर का पार्ट बनेगा। जैसे हम लोग जीन नहीं लिख सकते, हम लोग क्या लिखेंगे? जीन्स लिखेंगे। हम पैंट नहीं लिख सकते, हम क्या लिखेंगे? पैंट्स लिखेंगे। हम टोंग नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे? टोंग्स लिखेंगे। हम शू नहीं लिख सकते, हम क्या लिखेंगे? शूज लिखेंगे। और इनमें से किसी का या ऐसे दुनिया के जितने भी noun होते हैं इन सबों के लास्ट में क्या लगा हुआ है? एस ई एस लगा हुआ है। और ये एस यदि रिमूव कर दिया जाए तो ये एरर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हम यदि शू लिख दें तो क्या हो गया? ये एरर हो गया, रॉन्ग हो गया। ये ये क्या है? करेक्ट है। ये क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। बात समझ में आ रही है? इसी तरीके से आपके एग्जाम में पूछा जाता है बाइनोकुलर्स। क्या पूछा जाता है? Binoculars, spectacles, goggles, glasses. बात समझ में आ रही है? चलिए तो अब इनको थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और इनके आगे के कॉन्सेप्ट को सीखते हैं। सबसे बढ़िया सा, साधारण सा, सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं शूज़ का। तो ऐसे सारे noun हमेशा और हमेशा कैसे होंगे? तो ये हमेशा और हमेशा लिखे जाएंगे प्लूरल। इनके लास्ट में हमेशा ऐसी लगा रहेगा। ये हमेशा होंगे सिंगुलर। और इनके लिए यहाँ जो वर्ब यूज किया जाएगा ये वर्ब कैसा होगा? तो ये वर्ब भी रहेगा प्लूरल। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? लेकिन अब आपके मन में एक क्वेश्चन अराइज होगा, सर क्या इसके साथ हमेशा और हमेशा प्लूरल noun का यूज, सॉरी प्लूरल वर्ब का यूज होगा? क्या इसके साथ कभी भी सिंगुलर वर्ब का यूज नहीं हो सकता? ठीक है, अब आपके मन में ये दूसरा डाउट क्रिएट होता है। आइए अब इस डाउट को हम लोग क्लियर करते हुए आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या है कि ये जो शू है या ऐसे जितने भी इस कैटेगरी के noun है, पेयर वाले noun है, यदि इनके पहले यहाँ पे पेयर वर्ड का यूज किया जाए, किसका यूज किया जाए? पेयर वर्ड का यूज किया जाए, तो आपको दिखाई क्या पड़ता है? अब जरा हम इसकी भी चर्चा करते चले आपके साथ। तो आपको दिखाई पड़ता है पेयर of, pair of. अब जरा ध्यान दीजिए, पेयर ऑफ के बाद यहाँ पे शू लिखा हो, सॉक्स लिखा हो, इस कैटेगरी का कोई भी noun लिखा हो, इस टाइप का कोई भी noun लिखा हुआ आपको दिखाई दे। तो अब यहाँ पे इनके बाद यहाँ जो वर्ब हम लोग यूज करेंगे, इस वर्ब का क्या होगा कालिया, इस वर्ब का क्या होगा कालिया, ठीक है। अब जरा देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है, इनके कॉन्सेप्ट को सीखें। ये जो पेयर वर्ड यूज किया गया, ये पेयर यदि सिंगुलर होगा, पेयर कैसा होगा, सिंगुलर होगा, तो ये पेयर यदि सिंगुलर फॉर्म में लिखा गया होगा, ठीक है, ये अनअफेक्टेड रहेगा। ये कैसा रहेगा, अनअफेक्टेड, अप्रभावित रहेगा। इसके एस ई एस पे कहीं कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये जैसा है वैसे ही रहेगा, अनअफेक्टेड रहेगा, अनचेंज्ड होगा, अनचेंज्ड रहेगा, ठीक है। अब ये यदि सिंगुलर होगा तो यहाँ आने वाला वर्ब लिखा जाएगा सिंगुलर। ये वर्ब कैसा लिखा जाएगा, सिंगुलर। किंतु यहाँ ये जो पेयर वर्ड यूज किया गया है, यदि पेयर में एस ई एस लगा हो, ये पेयर हो जाए प्लूरल, इस पेयर को प्लूरल फॉर्म में लिखा गया हो, तो यहाँ जो वर्ब यूज किया जाएगा ये भी कैसा रहेगा, तो ये भी होगा प्लूरल। कैसा रहेगा, प्लूरल रहेगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो आइए अब इन पे बेस्ड एक दो एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, ताकि हमारा कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर हो सके। आप सब इससे इंट्रोड्यूस्ड होने के बाद इससे वेल ऑफ हो सके। अब जरा देखिए इसमें क्या यूज करते हैं हम लोग। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, शूज is black. आप इसमें एरर ढूंढिए, शूज is black. हम अगला एग्जाम्पल लेते हैं, a pair of shoes are black. एकदम साधारण सा एग्जाम्पल हम ले रहे हैं। आ, अगला हम लेते हैं many many pairs of shoes is white. अब इन सारे सेंटेंसेस में आप ध्यान से देखिए, इनको ध्यान से समझने का प्रयास कीजिए। सबसे पहले ये देखिए हमें क्या मिला, शूज। शू के लास्ट में चेक कीजिए एस एस लगा है कि नहीं लगा है, that is ये पार्ट तो करेक्ट हो गया। इसमें कहाँ कहाँ एरर पूछा जाता है ये सारी सारी बात अभी हम आपको यहाँ पे सिखा रहे हैं। तो सबसे पहले इस टाइप का जो भी noun यूज किया जाता है उसके लास्ट में आप चेक कर लीजिएगा एस एस लगा है कि नहीं। पहला एरर आपके एसएससी में यहीं से पूछा जाता है। दूसरा एरर कि इसके पहले पेयर वर्ड का यूज किया गया है कि नहीं। तो इस पहले वाले एग्जाम्पल में देखिए इसके पहले पेयर वर्ड का यूज नहीं किया गया। यदि पेयर वर्ड का यूज नहीं किया गया तो सिंपली इसके बाद आने वाले वर्ब को चेक करेंगे।
तो यहाँ पे इस सेक्शन में एरर दिखाई देगा, इस सेक्शन में एरर दिखाई देगा। और यदि ये दोनों ही सेक्शन सही है तो इस सेंटेंस में कहीं कोई एरर नहीं होगा, उसका आंसर बनेगा नो एरर। ठीक है, तो अब देखिए ये कैसा होता है, प्लूरल होता है। वो अब कैसा लेता है, प्लूरल। तो यहाँ इज की जगह हमें क्या लिखना होगा, आर लिखना होगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए फिर सेकंड वाले एग्जाम्पल में ये शूज आ गया, ये देखिए शूज आ गया, थर्ड वाले में भी। अब इनके पहले देखिए यहाँ पे पेयर वर्ड का यूज कर लिया गया है। ठीक है, तो यदि इस टाइप का कोई भी noun आपको सेंटेंस में गिवन हो और उसके पहले यदि पेयर वर्ड आपको दिखाई दे, पेयर ऑफ का यूज़ किया गया हो, तो आप चेक कीजिए कि ये जो पेयर वाला पार्ट है ये सिंगुलर है या प्लूरल है। कैसा है, सिंगुलर है या प्लूरल है। और यदि ये सिंगुलर है तो इसके बाद आने वाला वर्ब हम लोग यूज़ करेंगे सिंगुलर, और यदि ये प्लूरल है तो इसके बाद आने वाले वर्ब को हम लोग रखेंगे प्लूरल। ठीक है, तो चलते हैं पहले वाले में, सॉरी सेकंड वाले में। सेकंड वाले में यहाँ देखिए पेयर में ए सी एस नहीं लगा हुआ है, that is ये कैसा है, तो ये है सिंगुलर। कैसा है ये, सिंगुलर हो गया। अब इसके साथ वर्ब कैसा यूज करेंगे, तो वर्ब यूज करेंगे सिंगुलर, तो आर को क्या बनाना होगा, इज बनाना होगा। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये देखिए शूज मिला, शूज के पहले ये देखिए पेयर दिया हुआ है, पेयर में यहाँ देखिए सी एस लगा हुआ है, that is ये पेयर वाला पार्ट कैसा हो गया, तो ये हो गया प्लूरल। अब चूंकि ये हो गया प्लूरल तो अब ये तो अप्रभावित रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा। इसके बाद यहाँ जो वर्ब यूज किया जाएगा ये कैसा हो जाएगा, प्लूरल। गिवन कैसा है, सिंगुलर, तो इस इज की जगह हमें क्या लिखना होगा, आर लिखना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो भी हेल्पिंग वर्ब आए, मेन वर्ब आए, जो भी वर्ब यूज किया जाए वो यदि सिंगुलर होगा तो करेक्ट करके लिखना होगा प्लूरल। तो पेयर के साथ यदि ऐसे noun आपको गिवन हो तो कहाँ कहाँ पे एरर पूछा जाएगा, आइए अब हम लोग थोड़ी सी इसकी चर्चा करते हैं। तो पेयर वाले पार्ट में एरर होगा, फिर noun वाले पार्ट में एरर हो सकता है, और फिर तीसरा इस पार्ट में वर्ब वाले पार्ट में एरर हो सकता है। और यदि ये तीनों ही पार्ट ट्यूनिंग में ठीक ठाक हो, तीनों ही पार्ट में कहीं कोई एरर नहीं हो, तो इस सेंटेंस में कहीं कोई एरर क्रिएट नहीं होगा। बात समझ में आ गई। तो आइए अब चलते हैं हम लोग अपने स्लाइड की तरफ और इस रूल पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो ये रहे आपके सामने स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चन जो आपके एसएससी में पूछे गए हैं, एक बार नहीं अनेकों बार पूछे गए हैं, बार बार पूछे गए हैं। तो इन सारे क्वेश्चन का फटाफट एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर से इनको एक बार खुद से सॉल्व करने का प्रयास कीजिए, फिर हम लोग यहाँ पे साथ साथ डिस्कस करेंगे। तो आइए आशा करते हैं कि अब तक आपने इन सारे क्वेश्चंस को एक बार खुद से सॉल्व करने का प्रयास जरूर किया होगा। अब इनको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले पेन का कलर थोड़ा हम चेंज कर लें।
देखिए यहाँ देखिए स्पेक्टेकल्स, स्पेक्टेकल के पहले पेयर वर्ड का यूज है नहीं है, तो एरर कहाँ हो सकता है, यहाँ पे या फिर इस वर्ब के पार्ट में, और दोनों ही पार्ट यदि सही हो तो इसमें कहीं कोई एरर नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग इसको डिस्कस करें। तो ये स्पेक्टेकल्स वाला पार्ट कैसा है, करेक्ट है। इसको मानते कैसा है, प्लूरल है। वर्ब कैसा देंगे, प्लूरल देंगे। यहाँ वर्ब कैसा लगा हुआ है, इज, तो इसको किस में कन्वर्ट कर लें हम, आर में। बात समझ में आ रही है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ से। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगले क्वेश्चन में देखिए ये सीजर्स, कैंची, इसके भी दो पार्ट होते हैं। ठीक है, अब देखिए सीजर के लास्ट में क्या लगा हुआ है, एस लगा हुआ है, ये पार्ट तो करेक्ट हो गया। अब देखिए जो सेकंड क्वेश्चन है, ये सेकंड क्वेश्चन है हमारा इंटरोगेटिव, यहाँ पे लास्ट में लगा है क्वेश्चन मार्क। ठीक है, प्रिंटिंग एरर है, इस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अब देखिए तो यहाँ ये जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ किया गया है ये किसके लिए, इसी के लिए यूज़ किया गया है। तो इसको मानते कैसे हैं हम लोग, सीजर्स को कैसा मानते हैं, तो सीजर्स को मानते हैं हम लोग प्लूरल। वर्ब कैसा देंगे, प्लूरल। और यहाँ पे देखिए वर्ब कैसा यूज़ किया गया है, is singular. तो इस सिंगुलर को हमें किस में कन्वर्ट करना होगा, प्लूरल में। तो इस की जगह क्या यूज़ कर लें हम लोग, इस की जगह हम लोग यूज़ करेंगे आर का। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में हम लोग। पेयर ऑफ बाइनोकुलर, देखिए कहाँ कहाँ एरर हो सकता है, इस पार्ट में, इस पार्ट में और फिर इसके बाद वाले पार्ट में, तो इसके आगे कोई वर्ब नहीं है। तो अब इस क्वेश्चन में केवल इन दो सेक्शंस में ही एरर पूछा जा सकता है, और यदि ये दोनों ही पार्ट करेक्ट हो तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, नो एरर हो जाएगा। ठीक है, तो आइए चेक करते हैं। सबसे पहले देखिए ये पेयर, पेयर के पहले ए लगा हुआ है, इस ए के प्रेजेंट होने के कारण ये पेयर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। पेन का कलर चेंज कर ले ताकि आपको कहीं कोई असुविधा नहीं हो। तो पेयर क्या हो गया, करेक्ट हो गया। अब ये देखिए ये जो बाइनोकुलर है, बाइनोकुलर कभी एस ई एस के बिना आ सकता है क्या, जैसे शू, बाइनोकुलर, स्पेक्टेकल, गूगल्स, ठीक है, तो ग्लासेस, ये कभी बिना एस ई एस के नहीं आ सकते। टोंग्स, जीन्स, ईयरबड्स, देखिए ध्यान दीजिए हम लोग हेडफोन तो यूज़ करते ही हैं, ईयरफोन यूज़ करते ही हैं। हेडफोन नहीं लिखते, फोन्स लिखते हैं, ईयरफोन नहीं लिखते, ईयरफोन्स लिखते हैं, ईयरबड नहीं लिखते, ईयरबड्स लिखते हैं। ठीक है, मतलब देखिए ग्रामर वर्षों पहले बना, ठीक है, ग्रामर इंग्लिश का जो लिखा गया ये कब शुरू हुआ भाई, तो सैकड़ों वर्ष पहले। और देखिए अभी भी जो नई चीज़ें आ रही हैं उसमें भी एप्लीकेबल है। ठीक है, चलिए, तो ये बाइनोकुलर वाले पार्ट में क्या करना होगा, यहाँ पे एस लगाना होगा। तो हमारा आंसर क्या बना, आंसर बनेगा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बनेगा option number B, binoculars, a pair of binoculars. Next आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन में। फिर से देखिए यहाँ पे कहाँ कहाँ एरर आ सकता है, तो पेयर वाले पार्ट में एरर पूछा जा सकता है, सू वाले में और इस वर्ब वाले में। ठीक है, यही हमने आपको बता रखा है पहले से। कलर थोड़ा फिर से हम लोग चेंज करते चले। अब देखिए सबसे पहले पेयर, पेयर के पहले क्या लगा हुआ है, अ लगा हुआ है, तो पेयर कैसा रहेगा, सिंगुलर, तो पेयर तो हो गया सिंगुलर। अब ये जो शूज वाला पार्ट है ये तो अनचेंज रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा, इसमें कहीं कोई परिवर्तन पॉसिबल नहीं है। ठीक है, इसमें ए सी एस लगा हुआ है तो ये करेक्ट है, तो ये पार्ट करेक्ट हो गया, ये पार्ट करेक्ट हो गया। अब तीसरी किसकी बारी है, वर्ब की बारी है। पेयर कैसा था, सिंगुलर, तो पेयर यदि सिंगुलर रहेगा तो वर्ब कैसा लेगा, सिंगुलर। तो यहाँ क्या लिखा है, वर्ब, वर्ब की जगह में क्या यूज करना होगा, वॉज का। वर्ब की जगह किसका यूज करना होगा, वॉज का। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव में। He ruined his eyesight by not using his spectacles. Spectacles के पहले देखिए पेयर वर्ड का यूज किया गया, नहीं किया गया। स्पेक्टिकल्स के आगे देखिए कोई वर्ब है क्या, नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ स्पेक्टिकल्स वाले पार्ट में चेक कीजिए। देखिए इसके लास्ट में एस एस लगा है कि नहीं, तो लगा हुआ है, लगा हुआ है, that is ये पार्ट कैसा हो गया, करेक्ट हो गया। अगर ये noun का पार्ट करेक्ट हो गया तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा हमारा, no error, that is question number five का करेक्ट आंसर है option number D, no error. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। सिक्स में देखिए ये स्पेक्टिकल्स लिखा ही हुआ है लास्ट में, और स्पेक्टिकल के पहले पेयर का यूज़ नहीं किया गया, स्पेक्टिकल के बाद में वर्ब का यूज़ नहीं किया गया है। अंडरलाइन पार्ट सिर्फ यही है, that is ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है। और अब यहाँ पे चेक कीजिए, सिर्फ और सिर्फ एरर हो सकता है तो इसी पार्ट में। यहाँ चेक कीजिए इसके लास्ट में ए सी एस लगा है या नहीं लगा है, तो आप देख पा रहे हैं कि इसके लास्ट में ए सी एस लगा हुआ है, लगा हुआ है, that is ये पार्ट कैसा है, करेक्ट है। और यदि ये अंडरलाइन किया हुआ पार्ट या बोल्ड लेटर में लिखा हुआ सेंटेंस इंप्रूवमेंट का जो क्वेश्चन है, ये पार्ट यदि करेक्ट होता है तो हमारा आंसर क्या बनता है, हमारा आंसर बनता है नो इम्प्रूवमेंट। क्या बनता है, नो इम्प्रूवमेंट। ठीक है, आगे बढ़े यहाँ से। तो अब इनके आगे चलते हैं हम लोग और कुछ और सीखने का प्रयास करते हैं। देखिए इनके आगे क्या है। तो अगला हमारा ये जो रूल नंबर नाइन है ये है आल्म्स, ईव्स एंड रिचेस। ठीक है, आल्म क्या है भाई, भिक्षा। तो आल्म्स भिक्षावृत्ति या भिक्षा का noun वाला फॉर्म। ठीक है, ईव्स, ईव्स क्या होता है, उल्टी।
अब इसको आप में से कुछ ही लोग जानते हैं, रिचेज, जिसको हम लोग कहावत के रूप में पढ़ते हैं, लक्ष्मी चंचल होती है, रिचेज have wings. अब इनका कॉन्सेप्ट क्या है, आइए इनको सीखने का, समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, इनको पहले सिंगुलर माना जाता था। क्या माना जाता था? ओल्ड इंग्लिश ग्रामर में इनको सिंगुलर माना जाता था। फिर इनमें करेक्शन हुआ और करेक्शन के तहत अब इनको माना जाता है प्लूरल, और इनके साथ हम लोग वर्ब यूज करते हैं प्लूरल। तो ये तीनों के तीनों कैसे होते हैं? प्लूरल होते हैं। वर्ब कैसे लेंगे? प्लूरल। तो भाई जो जैसा रहेगा वैसा ही वर्ब लेगा ना, ठीक है। तो ये तीनों कैसे होते हैं? प्लूरल। और इन तीनों में फिर वही बात जो अभी थोड़ी देर पहले हम लोग शूज वगैरह में पढ़ रहे थे, इन तीनों के लास्ट में आप देखेंगे हमेशा एस लगा रहेगा, एस ई एस लगा रहेगा, और इस एस ई एस को आप कभी भी रिमूव नहीं कर सकते। तो ये तीनों के तीनों होते हैं प्लूरल, वर्ब लेते हैं प्लूरल। कैसे होते हैं? प्लूरल होते हैं। और वर्ब कैसे लेते हैं? प्लूरल लेते हैं। बात समझ में आ गई? ये तीनों कैसा होगा? प्लूरल रहेगा। इनके लास्ट में हमेशा एस ई एस लगा रहेगा, हम लोग इसको रिमूव नहीं कर सकते। और यदि इनके लास्ट में जो एस ई एस लगा है उसको रिमूव कर लिया जाए तो ये ग्रामर की एरर बनेगी, ग्रामर की गलती होगी, ठीक है, ग्रामेटिकली इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो इनको करेक्ट फॉर्म में लिखना है, ठीक है। मतलब इनको हमेशा एस ई एस लगा कर लिखना है और इनके साथ वर्ब कैसा यूज़ करना है, तो हमेशा और हमेशा प्लूरल फॉर्म का वर्ब यूज़ करना है। वर्ब हमेशा कैसा रहेगा इनके साथ? प्लूरल रहेगा, ठीक है। तो आइए एक दो इनका एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग और इनको फिर हम लोग सीखने समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, जैसे आल्म्स की बात करें, भिक्षा की बात करें, तो हमारे देश भारत में भिक्षा दान के रूप में दिया जाता है, ठीक है। कोई भी भिक्षा देता है तो ये मान के नहीं देता कि हम भिक्षा दे रहे हैं, बल्कि वो ये मानता है कि हम इस भिखारी को दान स्वरूप इतना दे रहे हैं, जो कुछ भी देता है, चाहे वो खाने पीने का आइटम हो, चाहे वो करेंसी हो, ठीक है। अब करेंसी का मतलब आप डॉलर मत समझ लीजिएगा, करेंसी का मतलब आपके पास जो नोट है, आपके पास जो सिक्का है जिस पे लिखा होता है I N R, that is रुपया, ठीक है। बात समझ में आ रही है? हर देश का करेंसी अलग अलग होता है। तो चलिए एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग। Alms is given as an act of as an act of charity charity in in India. बात समझ में आ रही है? तो आइए अब इस क्वेश्चन में हम लोग चेक करें कि इस क्वेश्चन में एरर कहाँ पर है।
तो क्वेश्चन में एरर की बात करते हैं हम लोग। सबसे पहले ये देखिए, आपको आल्म्स वर्ड दिखाई दिया, तो या तो एरर यहाँ पे होगा या तो एरर इसके बाद इस वर्ब वाले पार्ट में होगा, और यदि दोनों पार्ट करेक्ट होगा तो आंसर हमारा बन जाएगा नो एरर, सेंटेंस बिल्कुल ग्रामेटिकली करेक्ट होगा। ठीक है, आइए अब इसको हम लोग सीखने समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले आर्म्स में देखिए यहाँ एस लगा हुआ है, एस लगा हुआ है, तो ये पार्ट कैसा हो गया, करेक्ट हो गया। अब इसको हम लोग मानते कैसे हैं, प्लूरल वर्ब कैसा देते हैं, प्लूरल। ठीक है, तो अब ये देखिए ये वर्ब कैसा लिखा हुआ है यहाँ पे, सिंगुलर वर्ब कैसा हो गया, गलत हो गया। तो इसकी जगह हमें क्या लिखना होगा, इसकी जगह हमें लिखना होगा आर. बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, चलते हम लोग थोड़ा सा स्लाइड की तरफ और प्रयास करते हैं कि इस रूल पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन हम लोगों को मिले और हम लोग उसको ट्राई करके देखें कि हम लोग सही बना रहे हैं या गलत बना रहे हैं। तो उस रूल पे बेस्ड दो चार अलग से क्वेश्चन अवेलेबल हमारे स्लाइड में नहीं है। तो अब इसके आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे सब्जेक्ट ऑफ स्टडी। अब ये सब्जेक्ट ऑफ स्टडी क्या है, इनके रूल एंड कॉन्सेप्ट क्या हैं और कुछ और भी बातें, इनके बाद भी कुछ और भी रूल्स, तो उनको हम लोग सीखना शुरू करेंगे आगे के क्लासेस में, यानी उसको हम लोग पढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, that is noun के फिफ्थ लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज के अपने इस क्लास को हम यहीं पे विराम देना चाहेंगे। ठीक है, लेकिन चलते चलते आ, हम आपसे आ, एक निवेदन करते चलें, रिक्वेस्ट करते चलें, सजेशन आपको देते चलें कि यदि आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा हो तो चूंकि ये पूरा का पूरा वीडियो कोर्स एब्सोल्युटली फ्री है, ठीक है, और इसमें किसी भी पेड कोर्स से बिल्कुल किसी भी प्रकार का कोई भी कमी नहीं रखा गया, बल्कि पेड पे ये भारी है। ठीक है, तो इस कोर्स का आप ज़रूर से लाभ उठाएं, खुद भी उठाएं, अपने दोस्तों, मित्रों, पड़ोसियों, सगे संबंधियों सबको शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करें, शेयर करें। ठीक है, और इसको आगे बढ़ाएं ताकि ऐसे कोई भी बच्चे, इस कोर्स को लाने का मकसद हम सबों का यही था कि ऐसे बच्चे जो किसी भी कारण से कोविड से प्रभावित होने के कारण या भारत के दूर दराज के क्षेत्रों में आ, किसी भी प्रकार से आर्थिक मंदी से, परेशानी से यदि जूझ रहे हैं, ठीक है, तो ऐसे बच्चों के लिए हम लोग एक फ्री कोर्स, ऐसा फ्री कोर्स लेकर आए जो किसी भी पेड कोर्स से किसी भी मामले में कहीं भी कम नहीं हो। ठीक है, तो ऐसा ही कोर्स हम सबों ने डिज़ाइन किया है, तो आप सब लोग इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें। और ये जो क्लासेस आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं इंग्लिश के, ये किसी भी एक एग्ज़ाम को ओरिएंट करके हम लोग यहाँ पे आपको नहीं पढ़ा रहे हैं। जैसे न केवल C H S L के लिए बल्कि ये सी जी एल के लिए भी बेनिफिशियल है। आप डी एम आर सी का एग्ज़ाम देंगे, किसी भी हाई कोर्ट का एग्ज़ाम देंगे, उन सभी जगहों पे ये आपके लिए बेनिफिशियल है। ठीक है, चलिए तो इन्हीं वक्तव्यों के साथ आज के क्लास को हम यहीं पे कंक्लूड करते हैं। Thank you.